नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अपने YouTube channel Siksha Hub में। बाबू शाम का सात बज चुका है और हम लोग जुड़ चुके हैं अपने लेक्चर्स के साथ। तो सभी को बाबू गुड इवनिंग, शुभ संध्या। तो बाबू आ जाइए आप लोग और अपना क्लासेस को अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और आज हम लोग क्या देखने वाले हैं बाबू, आज क्या आप लोग पहले इससे पहले एक बात करूंगा आप लोगों से कि आप लोगों ने सुबह जो आठ बजे क्लास चल रही है फिजिक्स का, मतलब कि आज से उसको अटेंड किए या नहीं, अगर नहीं किए होंगे तो प्लीज़ वीडियो को जाकर देख लीजिएगा। और आज से हम लोग फिजिक्स का भी क्लास स्टार्ट कर चुके हैं जिसमें हम लोग सिलेबस को डिस्कस किए हैं, ठीक है बाबू। सिलेबस को डिस्कस करने के बाद आज से हम लोग, सॉरी बाबू, कल से हम लोग पहला चैप्टर को आ, देखेंगे। और एक बात यह है कि आप लोग कैसे पढ़ना चाहते हैं, थ्योरी के साथ पढ़ना चाहते हैं कि या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करना चाहते हैं बाबू, इसके कमेंट में या उस वाले वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। मैं उसमें बताना बाबू पूछना भूल चुका हूँ, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं, जिससे इसके पहले मैं एक बात बोल दूँ, जो भी मेरे प्यारे स्टूडेंट हैं वह प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दे अपने स्टूडेंट में, सॉरी अपने दोस्तों में, और वीडियो को लाइक कर दे, ठीक है बाबू। चलिए तो अपने क्लास को शुरू करते हैं। और आप लोग को बता रहे हैं बाबू एक बात, मैं हम तो बार बार बोलते हैं कि ये जो मैं percentage का क्वेश्चंस जो करा रहा हूँ आज, जो कल से कल से शुरू है बाबू, जितना मैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा रहा हूँ आप लोग इतना जितना मैं करा रहा हूँ ना उतना आप लोग कर लो। एक भी क्वेश्चंस आप लोगों से नहीं छूटेंगे percentage का, या जो मैं टॉपिक्स पढ़ाऊँगा उस टॉपिक से, ठीक। तो इसके लिए आप लोग को बेफिक्र रहना है कि क्वेश्चंस बनेगा या नहीं बनेगा, क्योंकि मैं हूँ आप लोग को इतना ज़्यादा प्रैक्टिस करा दूंगा जो कि बाबू एक बात बोले ना कि जो एग्जामिनर है ना वो भी नहीं सोच पाएंगे कि एग्ज़ाम की स्टूडेंट ये क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व कर दे रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए टेंशन में नहीं आना है। तो चलिए देखते हैं अपने क्वेश्चंस को। तो इसके पहले हम लोग चार क्वेश्चंस को देख लिए थे। कितने क्वेश्चंस? फोर क्वेश्चंस हम लोगों का हो गया था, ठीक है, हो गया है। बाकी जो क्वेश्चंस बचे हैं इसको अटेंड करते हैं इसके बाद। और एक बात स्टूडेंट, अगर आप लोगों को जो भी डाउट्स है वह हमसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं इंस्टाग्राम के माध्यम से, अगर नहीं तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से, ठीक है। तो मैं इंस्टाग्राम का भी लिंक डाल दिया हूं अपने डिस्क्रिप्शन में, वहां पे फॉलो कर सकते हैं मुझे और डायरेक्टली मुझसे बात भी कर सकते हैं, ओके। तो चलिए अपने वीडियो में आगे आते हैं लेक्चर्स में। तो ये सारे क्वेश्चंस हम लोग कर लिए थे। क्वेश्चन आता है ये वाला, ठीक है बाबू, चार नंबर क्वेश्चन। तो चार नंबर क्वेश्चंस को हम लोग ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं, ठीक। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि 420 का 36% माइनस 350 का छप्पन percent is equal to what minus, बाबू चार नंबर भी क्वेश्चन हम लोग कर लिए थे, ठीक है, सॉरी चार नंबर, पाँच नंबर क्वेश्चन देखना था हम लोग को। देखिए आ जाइए आ जाइए, ठीक है। अगर डाउट होगा तो हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए पाँच नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि ती अड़तीस सौ बयालीस, क्या बाबू कितना है यहाँ पे अड़तीस सौ बयालीस का एक बटा दो प्लस यहाँ पे वाट है, ठीक, यहाँ पे वाट का पंद्रह परसेंट is equal to चौबीस सौ उनचास। ये क्वेश्चन जो बोल रहे हैं आप लोग क्या समझ रहे हैं? नहीं समझ रहे तो चलिए मैं अपने लैंग्वेज में आप लोगों को लिख कर बताता हूँ कि क्वेश्चंस आखिर बोल क्या रहा है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चंस का कहने का मतलब है कि ये जो अड़तीस अड़तीस सौ लिखा हुआ है बाबू, अड़तीस सौ बयालीस, और का का मतलब क्या होता है, गुणा होता है, तो गुणा में कितना है एक बटे के दो, ठीक। फिर यहाँ पे वाट, इसके जगह पे अगर हम लोग बाबू एक्स मान लें तो बहुत ज़्यादा बेटर हो जाएगा मेरे ख्याल से। क्या अगर इसके जगह पे हम लोग बाबू एक्स मान लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि वाट के जगह पे एक्स ले लेना ही बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा क्या। तो चलिए, और एक्स का बाबू का मतलब गुणा होता है, आप लोग को मालूम है कि का मतलब गुणा होता है, तो का मतलब गुणा होता है तो इतना एक्स गुणा कितना हो जाएगा पंद्रह बट्टे, क्योंकि आप लोग जान रहे हैं पंद्रह बट्टे सौ, पंद्रह परसेंट का मतलब होता है पंद्रह बट्टे सौ, और इज इक्वल टू में कितना है, इज इक्वल टू में कितना है बाबू, तो इज इक्वल टू में हम बता दें आप लोगों को कितना है, तो यहाँ देख सकते हैं कि चौबीस सौ उनचास है, ठीक, चौबीस सौ उनचास है। तो बाबू हमको क्या निकालना है, तो यह एक्स का जो मान दिया हुआ है, ये जो एक्स का मान है इसी को हमको निकालना है। तो इसको हम कैसे निकालेंगे, जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, देखिएगा, ठीक, जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसको देखिए कि हम लोग कैसे निकालेंगे। तो चलिए देखते हैं कि कैसे सॉल्व होता है। इसको दो मर्तबे में हम लोग काट सकते हैं क्या, इसको देखिए कितना होगा यहाँ पे <clears throat> उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कितने हो जाएंगे दो और एक, इक्कीस हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्कीस है, ठीक है। और यहाँ से अगर हम लोग स्टूडेंट ध्यानपूर्वक मेरे बातों को सुनिएगा और यहाँ पे कंसेप्ट को समझने का कोशिश कीजिए, ठीक है। यहाँ पे इस कंसेप्ट को समझने का कोशिश कीजिएगा, ठीक, समझ रहे हैं तो चलिए, समझ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो परेशानी होगा, ठीक है बाबू। तो चलिए इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं और देखिए, ठीक, अब हम लोग एक उन्नीस सौ इक्कीस गुना बाबू ए प्लस एक्स और गुणा में पंद्रह सौ पंद्रह बट्टे के सौ है, इज इक्वल टू कितना है चौबीस सौ उनचास, ठीक है। यहाँ तक हो गया होगा, यहाँ तक जब हो गया, यहाँ ये ये हो गया, तो इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे बाबू सुनिएगा। यहाँ जो इसका आप एक बात याद रखिएगा, अगर किसी संख्या के मतलब बाएं साइड अगर कोई भी चिन्ह नहीं मिलता है तो इसको हम लोग प्लस मानते हैं, ठीक है। तो अगर 1921 को, अगर 1921 को इज इक्वल टू के राइट यानी कि राइट में लेकर जाते हैं, दाहिने तरफ लेकर जाते हैं, तो क्या हो जाएगा, तो बाबू हो जाएगा यही कि आप लोग देखिए कि यहाँ अगर एक गुणा के पंद्रह बटे के सौ में इज इक्वल टू कितना है यहाँ पे चौबीस सौ उनचास, तो यहाँ पे चौबीस सौ उनचास है बाबू, चौबीस सौ उनचास, और इधर से यहाँ प्लस है तो इधर से इधर लाएंगे तो माइनस होगा। यहाँ ये कंसेप्ट आप लोग को, आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है, ये कंसेप्ट आप लोग समझ रहे होंगे, मुझे मालूम है। तो यहाँ पे इक्कीस हो जाएगा, ठीक है, ठीक। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग जो करेंगे, जो खुद आप लोग बाबू जान रहे होंगे कि हम लोग क्या करने वाले हैं, तो इसको थोड़ा सा पहले हम छोटा कर लेते हैं, ठीक। तो हो गया। और इसके बाद इसको अगर हम लोग माइनस करते हैं, ठीक, क्या करते हैं, माइनस करते हैं, तो माइनस करेंगे तो कितना आएगा आप लोग बताइएगा ज़रा, बताइएगा कि माइनस करेंगे तो कितना आ रहा है, पहले बता दीजिए आप लोग, ठीक, बताइए कि कितना आ रहा है माइनस करने पे। हाँ तो चलिए हम बताते हैं कि माइनस करने पे कितना आएगा। चलिए पहले इसको हम लोग कटाते हैं, ठीक है। तो बाबू अगर हम लोग इसको कटाते हैं तो यह कट सकता है कितना में, पाँच मरतबे में कट सकता है। तो पाँच तरीका के पंद्रह और पाँच चौके बीस, तो यहाँ बीस हो गया, ठीक है। तो यह बीस बट्टे के तीन हो गया, ठीक। और इसको हम लोग लिख सकते हैं थ्री एक्स बटे के बीस, ठीक है। और इज इक्वल टू कितना हो जाएगा बाबू, पाँच सौ अट्ठाईस होगा। अगर हम लोग इसको घटाते हैं तो क्या होगा, पाँच सौ अट्ठाईस, ठीक है, पाँच सौ अट्ठाईस हो जाएंगे। और इसके आगे जो सॉल्व करना है बाबू, आप लोग जान रहे होंगे कि कैसे सॉल्व होगा। तो x का मान निकालना है, तो x का मान निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, क्या करेंगे आप लोग बताइएगा ज़रा। X का मान निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको गुणा करेंगे बाबू। इसके बेस में कुछ नहीं तो इसको x मान लेंगे, तो is equal to three x is equal to पाँच सौ अट्ठाईस गुणा में बीस आ जाएगा। और मैं आप लोग को छोटे छोटे कंसेप्ट बता रहा हूँ, नहीं तो मैं डायरेक्ट भी कर सकता था, लेकिन आप लोग आप लोगों को बाबू समझ में नहीं आएगा, जिसके कारण मुझे बताना पड़ रहा है। तो x is equal to पाँच सौ अट्ठाईस के गुणे में बीस बटे के कितने हो जाएंगे बाबू, थ्री, यानी कि तीन हो जाएंगे। क्या बाबू तीन से पाँच सौ अट्ठाईस कटने वाला है या नहीं, आप लोग पहले देखिए। तो हम लोग देखते हैं कि पाँच से कटेगा कि तीन से कटेगा कि नहीं। तो तीन एकम के तीन और आ गया इसमें दो, तो तीन सत्ते के इक्कीस, ठीक है बाबू।
और ये हो गया तीन और छः तरीके के अट्ठारह, तो बाबू कट गया। तो जब कट गया तो हम लोग क्या करेंगे, अब अब जो करेंगे सो देखिए, अब जो करेंगे सो क्या करेंगे, तो सात एक एक सौ छिहत्तर गुणे बीस कर देंगे और जो आंसर निकल कर आएगा वो बाबू क्या आने वाला है, आप लोग गुना कीजिए, नहीं तो मैं देखिए बता रहा हूँ कि बीस में अगर गुणा करते हैं तो छः दूनी के बारह के दो हाथ एक और सात दूनी चौदह एक पंद्रह के पाँच, ठीक है बाबू, पंद्रह एक मिनट एक मिनट, यहाँ दो पंद्रह के पाँच हाथ एक और दो एक तीन, ठीक है, यहाँ और एक जीरो, ठीक है। तो यहाँ पैंतीस सौ बीस इसका राइट आंसर होने वाला है, ठीक, यहाँ पैंतीस सौ बीस इसका राइट आंसर होने वाला है जो आप लोग देख रहे हैं। तो इसका जो ऑप्शन होगा बाबू और राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। बाबू थोड़ा लेंदी है, लेकिन लेंदी नहीं है, लेकिन आप लोग जब तक कंसेप्ट नहीं जानोगे तब तक आप लोग को शॉर्ट में बनाने नहीं आएगा, ठीक है, इसीलिए मैं कंसेप्ट बताते चल रहा हूँ। तो चलिए आ जाइए नेक्स्ट वीडियो को देखते हैं और इसको सॉल्व करने का कोशिश करते हैं, ठीक है। तो देखिए बाबू क्या है, ये भी वैसा ही कुछ क्वेश्चंस दिख रहा है, तो चलिए हम लोग सॉल्व करके देखते हैं कि क्या क्वेश्चंस बोल रहा है, पहले पढ़ते हैं, ठीक। देखिए आ जाइए, <clears throat> चार सौ बीस का पच्चीस परसेंट माइनस एक सौ चालीस का फिर यह वाट है बाबू, यानी कि मानते हैं x percent is equal to सत्तर। तो यह प्रूव करना है कि यहाँ पे क्या रखा जाएगा कि एक सौ सॉरी बाबू सतहत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। तो चार सौ बीस क्या है, चार सौ बीस है, चार सौ बीस, ठीक, चार सौ बीस, एक मिनट यहाँ लिखने पे प्रॉब्लम हो रहा है ना बाबू, तो चलिए हम लोग सीधा सीधा लिखते हैं ना, चार सौ बीस, ठीक है, चार सौ बीस का का मतलब गुणा होता है और पच्चीस परसेंट का मतलब ही होता है बाबू पच्चीस बटे के सौ और माइनस के एक सौ चालीस और गुणा में एक्स मानते हैं। आ, रुक जाइए, इसको पेन चेंज कर लेते हैं ना, ताकि आप लोगों को आसानी से समझ में आ सके। तो इसको एक्स परसेंट करते हैं का, नहीं तो बाबू परसेंट थोड़ा और एक एक वन स्टेप आगे बढ़ जाएगा अगर परसेंट लिखते हैं तो यहाँ पे हंड्रेड डायरेक्ट हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि आप लोग मेरा कंसेप्ट वाले क्लास को अटेंड कर लिए होंगे, मुझे मालूम है। और जो प्यारे स्टूडेंट मेरे नहीं किए हैं वो प्लीज़ जाकर अटेंड कर लीजिए, अटेंड कर लीजिए। और बाबू आपको मालूम होगा कि मैथ इतना स्लो क्यों पढ़ा रहा हूँ, तो इसमें कुछ रीज़न है और तो इसीलिए मैं मैथ को धीरे धीरे करके पढ़ा रहा हूँ। तो चलिए देखते हैं।
तो आइए, तो इसको अगर वन जीरो वन जीरो ये कट गया, यहाँ से भी वन जीरो वन जीरो कट जाएगा, ठीक है। और यहाँ से पाँच पचे के पच्चीस और पाँच दूनी की दस और यहाँ से दो सत इक्कीस दूना बयालीस, ठीक है बाबू, यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। और चाहे तो बाबू तो यहाँ क्लियर हो गया ना, तो चलिए देखिए, और इक्कीस में अगर हम पाँच से गुना करेंगे तो पाँच एकम के पाँच और पाँच दूनी की दस, एक सौ पाँच आ जाएंगे। और माइनस के कितना है हम लोगों का चौदह एक्स, ठीक है बाबू, चौदह एक्स बटे में दस, ठीक है, चौदह एक्स बटे में दस है, ठीक, ठीक है। तो हम तो बाबू एक बात यहाँ अगर हम लोग एक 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 स्टेप कम कर देते हैं, यहाँ भी कट जाएगा, दो सते के चौदह और दो पंजे के दस, ठीक है, दो पंजे के दस, तो यहाँ पे सेवन एक्स बटे के फाइव हो जाएगा इज इक्वल टू सतहत्तर, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। इसको चाहे तो हम लोग छोटा भी कर सकते हैं, तो कर लेते हैं ना। उसके इसके बाद जो आता है तो इसको कैसे अटेंड किया जाए, अब देखिए वैसा ही रूल फिर फॉलो करना है यहाँ पे, बट यहाँ माइनस रहेगा तो कोई बात नहीं। तो फिर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, seven x by five is equal to seventy, sorry Babu seventy, सतहत्तर माइनस के क्या, सतहत्तर माइनस के, एक मिनट बाबू, चलिए सतहत्तर माइनस के एक सौ पाँच आ जाएगा, ठीक है, एक सौ पाँच आ जाएगा। बट कोई बात नहीं बाबू, अगर यहाँ भी माइनस रह जाएगा, क्यों, क्योंकि ये माइनस है, ठीक है। तो अगर रह जाता है तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। इसको सॉल्व कैसे किया जाएगा जो मैं बता रहा हूँ आप लोग देखते चलिए, ठीक। इसके बाद अगर हम लोग चाहें तो इसको माइनस करेंगे, अगर अगर माइनस करते हैं तो ये कितना आ जाएगा बाबू, अट्ठाईस आएगा, ठीक, अट्ठाईस आएगा। तो देखिए यहाँ minus seven x by five is equal to minus अट्ठाईस, ठीक है। इसके लिए परेशान नहीं होना है। तो ये माइनस से माइनस को कैंसिल किया जा सकता है, अगर दाएं तरफ और बाएं तरफ दोनों तरफ माइनस हो तो माइनस से माइनस को कैंसिल किया जा सकता है। ये सारे कंसेप्ट आप लोग टेंथ में जान चुके होंगे, जिसको लेकर आपको परेशानी झेलने झेलना नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो आ गया। और ये जो इधर गुणा तिरछा गुना करना पड़ता है वो हम लोग यहाँ से डायरेक्ट गुना करते हैं अब। तो seven x is equal to अट्ठाईस में अगर हम लोग पाँच से गुना करेंगे तो कितना होगा, आठ पचे के चालीस के जीरो हाथ में चार और पाँच दूनी दस चार चौदह, ठीक, हाँ तो हो गया। और इसके बाद हम लोग डायरेक्ट यहाँ से कटा सकते हैं, तो यहाँ देखिए यहाँ से डायरेक्ट हम लोग भी कटा सकते हैं, तो सात से कट जाएगा, सात दूनी चौदह और जो बीस, ठीक है। इसका एक्स इज इक्वल टू कितना आंसर होने वाला है बाबू, तो बीस इसका आंसर होगा। क्या होगा इसका आंसर जो होने वाला है बाबू, क्या होने वाला है, एक्स इज इक्वल टू जो होगा वो बीस इसका राइट आंसर होगा। तो क्या आप लोगों को समझ में आया ये क्वेश्चन कैसे बन रहा है जो, तो इसका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर क्या होने वाला है, सी होने वाला है, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और, ठीक, चलिए हम्म ये भी वैसा ही कुछ क्वेश्चंस है। तो देखिए इसको पहले क्वेश्चंस को डील करते हैं, सॉरी बाबू डील नहीं करते ना, बनाते हैं, ठीक। आ जाइए, तो तीन सौ पैंसठ गुना छत्तीस बटे के सौ, छत्तीस बटे के सौ प्लस छप्पन पॉइंट टू गुना फिर एक्स बटे के सौ, ये थोड़ा पॉइंट्स में है। तो मैं बाबू बात करूंगा एक कि आप लोग इसका फटाक से स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक, स्क्रीनशॉट ले लें, और नहीं तो आप बोलेंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा पीडीएफ का। और ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए होगा, क्या होगा, होमवर्क है, ठीक है, आप लोग करके लाओगे, मैं नहीं, मैं नहीं बताने वाला। इसके नेक्स्ट क्लास आप लोग बने या नहीं बने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना, और मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। आप पहले आप खुद से कोशिश करो। कौन नंबर क्वेश्चन है बाबू, सेवन नंबर क्वेश्चन, ठीक, आइए। और ये भी क्वेश्चंस मुझे लग रहा है कि बाबू आप लोग ही क्वेश्चंस को सही सॉल्व करोगे, मैं नहीं। तो ये भी आप लोग के लिए एस डब्ल्यू, ठीक है, आप लोग के लिए होमवर्क है आज, आज तो मैं देकर रहूँगा आप लोग को, ठीक, इसको भी करके लाना है, ठीक। दो क्वेश्चंस हो गए आप लोग को, और ये क्वेश्चंस मैं बता दे रहा हूँ। चलिए देखिए, तो हम लोग नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए आ जाइए। तो ये क्या बोल रहा है, तो 550, ठीक है, 550 गुना, तो बाबू यहाँ पे वाट दिया, लेकिन हम लोग वाट नहीं एक्स मानेंगे। क्या मानेंगे, एक्स मानेंगे। तो एक्स बटे के सौ और माइनस के एक सौ पचास और गुणा बारह बटे के सौ और इज इक्वल टू एक सौ पच्चीस आएगा, ठीक, एक सौ पच्चीस आ गया। इसको सॉल्व करने में कोई परेशानी नहीं, वन जीरो से वन जीरो कट जाएगा, यहाँ भी वन जीरो से वन जीरो कट जाएगा, और पाँच पाँच त्रिका के पंद्रह और पाँच दूनी के दस, दो छक्के बारह कट गया, और यहाँ भी कट जाएगा पाँच एक ग्यारह से और यहाँ दो, ठीक, इसमें बहुत शॉर्ट है, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा क्या बाबू, वो ग्यारह एक्स बटे के दो और माइनस में छः त्रिका के अट्ठारह इज इक्वल टू एक सौ पच्चीस, ठीक है बाबू, इज इक्वल टू एक सौ पच्चीस। और उसके बाद जो आता है तो हम लोग पेन चेंज कर लेंगे अब। तो इसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, तो देखिए अब ग्यारह एक्स हो गया, तो इसको हम लोग डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, तो कैसे करना है जो मैं बता रहा हूँ।
इस माइनस को अगर इधर करते हैं तो यह प्लस हो जाएगा, ठीक। ये क्या हो जाएगा, ये वाला जो जाएगा इधर तो इधर आकर एक अठारह इसमें प्लस हो जाएगा, तो ग्यारह एक्स बटे के दो इज इक्वल टू, अगर हम लोग प्लस करते हैं तो आठ पाँच तेरह के तीन हाथ एक दो एक तीन एक चार, ठीक है बाबू, और एक एक सौ तैंतालीस हो गया। और इसको हम लोग डायरेक्ट काटते हैं तो यह कितना, ये नहीं कट रहा ना बाबू, नहीं कट रहा, तो कोई बात नहीं, परेशान नहीं होना है। तो इसके लिए भी एक उपाय है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, तो इसको हम लोग करेंगे यही कि देखिए एक्स इज इक्वल टू, आप लोग को ये कंसेप्ट मालूम होगा, एक सौ तैंतालीस गुणे में दो बटे के ग्यारह। तो बाबू ग्यारह से कटेगा या नहीं, तो देखते हैं, ग्यारह से कट जाना चाहिए मुझे लग रहा है। तो ग्यारह से अगर एक काटते हैं तो एक मरतब में ए लगा और हाथ में कितने आए तीन, और ये हो गया तैंतीस, तो ये तीन मरतब में भी कट गया। क्या बाबू, यह तीन मरतबे में कट गया, तीन मरतबे में कट गया, तो तेरह दूनी की छः छब्बीस, तो इसका जो राइट आंसर होगा एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू छब्बीस इसका आंसर हो जाएगा, ठीक, छब्बीस इसका आंसर हो जाएगा। तो एक कितने नंबर क्वेश्चन था बाबू, तो एक नौ नंबर था, तो या इसका एक छब्बीस इसका राइट आंसर है, जो ऑप्शन नंबर डी बाबू, क्या छब्बीस, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नहीं है छब्बीस, छत्तीस है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। ये सारे जो कंसेप्ट मैं बताया इसी पे आधारित प्रश्न है जो आप लोग यहाँ सॉल्व कर रहे हैं। और एक आता है बहुत ही लेटेस्ट है बाबू, लेटेस्ट नहीं बोलेंगे, आ, बहुत ही अच्छा थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है जो जिसमें आप लोग उलझोगे, ठीक। तो देखो इसको मैं सॉल्व करके बताता हूँ बाबू, आप लोग परेशान नहीं होके और ध्यानपूर्वक क्लास को अटेंड करें, ठीक। तो देखिए 160 है यहाँ, 160 का रूट एक्स मानते हैं ना, x percent is equal to चौंसठ भागा में दो है, इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा ना, चलिए इसके लिए भी परेशानी होना है। तो 160 का मतलब गुणा, तो रूट एक्स बटे के सौ लिखेंगे हम लोग। जैसे क्वेश्चंस बोले वैसे प्रोसेस करते चलना है, कुछ नहीं। चौंसठ भागा में दो, तो डायरेक्ट बाबू हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, इसको यहाँ से बत्तीस कर देते हैं, ठीक, बत्तीस, ठीक हो गया। और यहाँ से एक जीरो को एक जीरो कैंसिल, और यहाँ आठ दूनी की दो हो जाएगा, दो आठ हो जाएगा यहाँ, और यहाँ पाँच हो जाएगा, ठीक। यहाँ तक तो इजीली वे में आपको आ गया। तो नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है जो आप लोग देखिएगा, क्या देखेंगे, जो आप लोग देखेंगे ध्यानपूर्वक समझेंगे। तो समझने के लिए आप लोग ध्यानपूर्वक देखिए। और अगर आठ, पहले बाबू एक बात जानिए, किसी भी अंक को, किसी भी अंक को अगर गुणा करेंगे रूट से तो यह कितना, गुणा में नहीं होगा, ठीक है। कैसे लिखा जाएगा, तो यह अंक रूट ऐसे लिखा जाएगा, ठीक, लेकिन बट की गुना में गुना नहीं हो सकता, ठीक है। तो चलिए इसको अगर हम गुना करते हैं, अगर हम लोग गुना करते हैं तो क्या हो जाएगा, तो आठ रूट अंडर ए के फाइव is equal to बत्तीस, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ तक तो हो गया। फिर नेक्स्ट क्या होगा तो आप लोग समझिएगा, ठीक है, आप लोग यहाँ ध्यान से समझिएगा कि क्या होने वाला है, देखिएगा आप ठीक से। तो चलिए इसको हम लोग अब क्या करेंगे, तो एक दस नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, और तो इसके लिए क्या करना है, तो देखिए आप लोग, तो वैसे ही तिरछा अगर गुना करते हैं बाबू, तो यहाँ पे तो आठ root under x is equal to पाँच दूनी की दस और पाँच पंद्रह एक्स सोलह एक सौ क्या आ जा रहा, एक सौ साठ, एक सौ साठ आ जा रहे हैं। तो बाबू कैसे करेंगे अब नेक्स्ट, तो नेक्स्ट देखिएगा कैसे होने वाला है। और ये गुना में है तो गुना में है तो गुना से अगर इधर हम लेकर आएंगे तो ये भाग में हो जाएगा बाबू, आप लोग को समझ में आ रहा हो। तो root x is equal to हम करते हैं तो एक सौ साठ बटे में आठ, ठीक, आठ दूनी के सोलह, यहाँ पे बीस हो जाएगा। तो बीस हो जाएगा तो बाबू बीस आपका आंसर नहीं होगा, क्योंकि आपको एक्स का मान निकालना है ना कि रूट एक्स का। तो रूट को हटाने के लिए क्या करेंगे, तो एक्स इज इक्वल टू अगर रूट को इधर भेजेंगे तो यह स्क्वायर में बदल जाएगा, ठीक। तो स्क्वायर में जब बदलेगा बाबू तो एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुक जाइएगा, हाँ चलिए वैसे ही सेम सेम कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको स्क्वायर हो जाएगा तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बाबू चार सौ, ठीक है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बाबू क्या, चार सौ, जो कि ऑप्शन में यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी है, ठीक, ऑप्शन में ऑप्शन नंबर बी है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन बाबू आप लोगों को समझ में आ रहा होगा मुझे उम्मीद है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस को भी देखते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चंस मुझे थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा हल्का दिख रहा, इसके लिए ये भी आप लोगों का एस डब्ल्यू है जो आप लोग खुद से सॉल्व करके लाओगे, और मैं कल के क्लास में बाबू आप लोगों से पूछूंगा। और मैं चाहता हूँ जो भी मेरे स्टूडेंट हैं, अच्छा ठीक है बाबू पहले आप लोग यहाँ सॉल्व करो। और एक बात मैं जानना चाह रहा हूँ कि जो स्टूडेंट अगर इंस्टाग्राम नहीं चलाते वो मुझसे कैसे डायरेक्टली कनेक्ट हो सकते हैं। और मैं चाहता हूँ कि सारे स्टूडेंट मुझसे कनेक्ट रहें और मुझसे बातें करें और जो भी प्रॉब्लम हो डायरेक्ट मुझसे सॉल्व करें, पूछें और मैं उनको डायरेक्ट बताऊं। जिसके लिए आप लोग क्या चाहते हैं ऐसा हो कि हम लोग हमेशा हर रोज़ जब भी कुछ डाउट हो तो हम लोग सॉल्व कर लें बात करके। तो अगर आप लोग ऐसा चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं। ये भी क्वेश्चंस आप लोगों के लिए होमवर्क है, ठीक है, ये भी क्वेश्चंस आप लोगों के लिए होमवर्क है, ठीक, इसके लिए। और इसके बाद बाबू इतना ही क्वेश्चन है आज के लिए। तो क्या आप लोगों को यह सेशन कैसा लगा, ये जो सेशन चला बाबू आप लोग को ये कैसा लगा और क्या आप लोग को समझ में आ रहा है या नहीं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और हाँ, एक बात और मैं बता दे रहा हूँ बार बार कि जो नए स्टूडेंट है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए इस Siksha Hub चैनल को, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है आपकी एग्ज़ाम्स में, ठीक है। और तो चलिए मिलते हैं फिर कल के सुबह के क्लास में फिजिक्स के क्लास के साथ और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ध्यान लगाकर पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, बाय बाय बच्चों।